मुश्कार मेरीदा सैफी देख रहे हैं आप महाखबर जुड़ गए हमारे साथ में बंगला साइब के चेर बैन पात करके पूछने की कोशिच करेंगे उनसे कि क्यूंके उन्हाने यहां पर आने जाने वाले लोगों के लिए लंगर का इंतजाम किया हुआ है तो सरकार से उन सबसे बड़ी यह देश का आनत आता है जो इस पूरे देश को पेट भरता है और यह जितने कि संगर्ष के लिए उतर नहीं प्चेते हैं और आज बहुत मरा है कि आज यह किसान लोग यह आज सारे के सारे आके अपने हक के लिए लड़ाई लड़ा है और सरकार को चाहिए कि इनकी बी मांगें हैं ओं मांगें माने पतालों यह जाकर दोवारे देश की सिवा में जू और दूसरा क्या है कि जितने भी भाई हैं जिसको भी पता लगता है इसमें से बहुत सारे कनून है कि अगर आज की डेट के अंदर एक किसान के उपर दस परसंट कर जाए ना यह कनून आने के बाद सो परसंट कर जाओ और वह अपनी जमीनों साथ दो बैठेंगा वेसिकली य जाओ था क्यूंटा चाहिए कंपनने ने कर लोन लेकर जाएं प्रदासंज्म है जह तरह के कनून हैं सारे के सारव पिस ले जाने चाहिए लों। अभी मंडी बौड मंडी बोड और इतने भी सिस्टम्स हैं उसके अंदर भी बहुत सुदार होना चाहिए जो इनको इनकी फसल की पूरी कीमत मिल थके आज इनके पास से अगर आप को इतना ही कमिशन मिलेगा जो स्टोर करते हैं और उस स्टोर करने के बाद उसको लगा लो कई की सो गुना ज्यादा रेट वेशने हैं उनके उपर जरूर कनून का सकना चाहिए जो फिलहाल जो किसाने की फसली बरबाद हो रही हैं आपको उस पर क्या कहना सरकार को उसके बचानी है यह फिलाल आप लोगो का अंदोलन चल रहा है किसानों का अंदोलन चलर रहा लेकिन मीडिया का इसको खालिस्तानी मूव्मेंट यह लागी के बात को बताई यह वहाकि को बताई नहीं को बताई करते हैं को नानक साब नाम जपो वांड चको ये उसके उपर चलने वाले लोग हैं ये खालिस्तान की बात करके गुम्राह किया जा रहा है ऐसा कुछ भी नहीं है और कितना शांत्वाई तरीके से पिछले आज पांचमा के छेमा दिन है यहां पर चल रहा है आप देख सकते हैं अगर कल में पूरी नहीं हो लोगी यह धरना अनस्चत काल के लिए जारी रहे गा अगर सरकार ने मांगे नहीं मानी है तो ये थे हमारे साथ सिखुत गुर्द्वारा कमीटे के चेयर में